एक बार की बात है, एक गांव में एक बहू और सास अक्सर झगड़ा करते रहते थे। बहू को अपनी सास की हर बात पर गुस्सा आता था। वह झगड़ालू स्वभाव की थी। वह सास की किसी भी बात को नहीं मानती थी, जिससे दोनों में कड़वाहट भर गई। बहू सास से नफरत करने लगी। एक दिन दोनों में लड़ाई इतनी बढ़ गई कि बहू ने अपने घर फोन कर दिया। उसकी बात सुनकर उसकी माँ ने उसे कहा कि वह अपने ससुराल से यहाँ आ जाए। बहू अपने मायके जाने लगी और रास्ते में यह सोचती रही कि अब मैं वहाँ वापस नहीं जाऊंगी। कुछ देर बाद वह अपने घर पहुंच गई। उसने सारी बातें अपनी माँ को बताई कि किस तरह से उनकी लड़ाई होती है। उसकी माँ ने उसे समझाया, परंतु वह समझने के लिए तैयार नहीं थी। फिर उसने सारी बातें अपने पापा को बताई। पापा ने उसकी सारी बातें सुनी। पापा ने उससे पूछा कि क्या करना चाहिए। उसने कहा कि मैं अपनी सास से छुटकारा पाना चाहती हूँ। उसके पापा ने कुछ सोचा और फिर उससे कहा कि मैं तुम्हें एक दवाई दूंगा। उस दवाई से तुम्हारी सास धीरे धीरे मर जाएगी, लेकिन उसकी एक शर्त है। वह दवाई तभी असर करेगी जब तुम्हारी सास उस दवाई को हंसते हंसते खाएगी और कभी दुखी नहीं रहेगी। अगर वह खुश नहीं रहेगी तो वह दवाई असर नहीं करेगी। अपनी सास को कभी दुखी मत करना, धीरे धीरे वह मर जाएगी। यह सुनकर बहू बहुत खुश हुई और अपने मायके से अपने ससुराल जाने लगी। रास्ते भर वह सोचती रही कि अब उसे अपनी सास से छुटकारा मिल जाएगा और वह खुश रहेगी। जब वह अपने ससुराल पहुंची तो उसने अपनी सास से प्यार से बात करनी शुरू कर दी और सास जब भी गुस्सा करती थी तो वह चुपके से सब सुन लेती थी। अपनी सास को वह हमेशा खुश रखती थी और चुपके से वह दवाई भी सास को खिलाती रहती थी। सास को यह देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ और वह भी अपनी बहू से प्यार से बात करने लगी। धीरे धीरे उनके बीच में लड़ाइयाँ लगभग खत्म हो गई और एक दूसरे के लिए प्यार बढ़ गया। अब दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करने लगे। एक दिन बहू ने सोचा कि मेरी सास तो इतनी अच्छी है, तो मैं उनके साथ इतना गलत नहीं कर सकती हूँ। उसने अपनी सास से कहा कि मुझे अपने मायके जाना है, तो उसकी सास ने उसे आज्ञा दे दी। वह अपने मायके पहुंची। उसके पापा ने उससे पूछा कि तुम्हारी सास के क्या हाल है।
बेटी ने कहा कि पापा मैं गलत थी, मेरी सास तो बहुत अच्छी है, मैं अपनी सास को खोना नहीं चाहती हूँ, कहीं मेरी सास अब मर तो नहीं जाएगी। उसकी बात सुनकर पापा ने कहा कि बेटा हम तो यही चाहते थे ना। तो बेटी ने कहा कि अब मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरी सास को कुछ हो, आप कुछ करो। यह बात सुनकर पापा हंसने लगे। पापा को हंसते देखकर बेटी ने कारण पूछा तो उसके पापा ने कहा कि बेटा वो कोई जहर नहीं था, वह तो विटामिन की गोलियां थी। वह तो मैंने तुम्हें समझने के लिए यह तरीका अपनाया। कोई भी बुरा नहीं होता है, हमारा अपना नजरिया किसी को हमारे लिए अच्छा या बुरा बनाता है। अगर हम सकारात्मक सोचेंगे तो हमें परिणाम भी अच्छे मिलेंगे। आपको यह कहानी कैसे लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और एक कमेंट करके सब्सक्राइब भी कर दें।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जूलिया है। मुझे रमेश डबराल ने बनाया है। आपको मैं कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अधिक वीडियो के लिए Asian Educational Hub को सब्सक्राइब करें। हम आपकी टिप्पणियों की प्रतीक्षा कर रहे हैं। हमें आपके सुझावों का इंतजार रहेगा। हमारे चैनल पर आने के लिए धन्यवाद।